अगले दिन आखी पेपर के बाद वो दोनों मिलीनियल पर बैठी थी, कुछ देर बाद मिकी, आरजे और रोशना, जो असमारा की बहन और प्रिंसेबल की बेठी थी, वहां आ गए थे, आज आरजे सब को अपनी मंगनी की हुशी में ट्रीट दे रहा है, मैरूने उसका जिकर मत किया करो, आनम चिड़ गई थी, अच्छा ठीक है गुस्साता मत करो, आज जो असादी का दिन है, पहरो मुस्कुर आई थी, कुछ देर बाद मिलीनियल के सामने कारी रुगी थी, और उसमें से एक स्टाली सी लड़की निकली थी, वो अब आरजे की तरफ कदर मढ़ा र मैं तुम्हें कैसे भूल सकती हूँ, लड़की की आवास रोन गई थी, एक साल का रिलेशनशिप रहा है हमारा, ऐसे कैसे तुम भूल गए, जब मुझे तुम से प्यार हुआ, तो तुम उकता गए मुझसे, छोड़ दिया मुझे, लेकिन मैं तुम्हें नहीं भूल सकती और ना छोड़ सकती हूँ, वो चिला रही थी, चिलाओ मत और मेरा दमाग खराब मत करो, तुम्हें अब तक कितने लड़कों से प्यार हो चुका है, ये मैं अच्छे से जानता हूँ, अब जाओ, यहां से तमाशा करने की जुरुत नहीं है, अर्जे का लहजा पर्व जैस प्लीज मुझे अपना लो, वो लड़की रोनी लग गई थी, मैंने कहा ना दमाग खराब मत करो, जाओ यहां से मुझे तुम में कोई दिलचस्पी नहीं है, लेकिन मैं तुम्हें नहीं चोड़ सकती, और अगर तुम मेरे ना हुए, तो देखना बहुत बुरा होगा, उस का लगाया हुआ तमाशा, हानम ने एक एक लफ़ जबा कर कहा था, उफ, मेरा आर्जे, मैरो बिला एक त्यार ही हसी थी, अब वो तीनों अपनी टेबिल से उच चुके थे, गुसरनी का रासा मैरो हानम की टेबिल के पास से था, अल्ला बाग दिल दोड़ने वालों को कभी भी माफ नहीं करता, हानम के लहजी में बला की काट थी, बास से गुजरता आर्जे फोरन रुका था, वो उसकी बात सुन चुका था, तरहकीकत उसे ही ये बात सुनाई गई थी, कमाल है मिस हानम, अल्ला के इन सबसे क्या तालुक, वो पलट कर अब हानम से फूश रहा था, आनम एकदम करवड़ा गई थी, उस अंदासा नहीं था, वो यू सवाल करेगा, यगीन नहीं होता कि किस्मी सदी में भी कोई कैसे हुदा पर यगीन कर सकता है, जब साइस हरमेदान में इजादात कर रही है, और एक हमारे लोग हैं, जो हुदा की रट लगा कर बैठे हैं, वो आम से लहजे में बात कर रहा था, तुम ना मानो, किसी ने फोर्स नहीं किया तुमें, वो दूसरों के सामने उससे आप कहती थी, लेकिन आज वो भरम भी अदम कर दिया था, वो सब के सामने ही तुम पर उतर आई थी, लेकिन आप तो हुदा पर एकिन रखती हैं, तो लोग के मूँ नहीं लगते, रुष्णा ने बालो को चटका देते हुए कहा था, तुम लोग जाओ, ये मेरा मसला है, मैं जिससे चाहूं बहस करूँगा, रुष्णा की बात पर उसे घुस्सा आया था, मैं हुदा को मानती हूँ, तुम नहीं, मुझे दालायल की जूरत नहीं है, लिकिन तुमें है, और जिससे जुरुवत होती है, वो ही ढूनता है, इतनी सहानत लिए फिरते हो तो ढून लाओ तलायल, क्या इतना सब भी नहीं कर सकते तुम, वो चैलेंज करने वाले अंदास में कहती ही, वहां से चली गई थी, एक मीन के लिए भी नहीं रु यानि, वो उससे इतना हार खाने लगी थी, कि उसकी बात का जवाब देना भी पसंद नहीं करती थी, पेपर्स के बाद उन्हें एक अफ़ते की सैमिस्टर ब्रेक में ली थी, आज दिन बाद वो दोबारा डिपार्टमें मूझूद थे, आज फिर सेमिनार था, उसमान मली उससे ढूंड रहा था, आखिर वो उसे क्रोण में नसर आई गई थी, चूँके फरवरी का महीना था, बादल उमट-उमट कराते थे, सर्थी कम हुई थी, लेकिन अदम नहीं, हानम कैसी हैं आप, वो उसके पास पहुंच चुआ था, जी मैं ठीक हूँ, आज सेमिनार हैं आप जानती हैं, आज तो आप मेरे साथ चलें, आप मेरे टीम का हिस्सा बन चुकी हैं, उस्मान मलिक ने कहा था, मैं कोशिश करूँगी लेकिन मैं दावा नहीं करती, कि मैं ठीक से काम कर पाऊंगी या नहीं, मुझे उमीद है आप कर लेंगी, वो पुर उमीद साओ कह र कहा था, ठीक है, जल्दी आएं, मैं इंतजार कर रहा हूँ आपका, वो मुस्कुरा कर खेदा वापिस पर अटकिया था, जबकि हानम ने कॉल रिसीव करने के बाद, फून कान से लगाया था, दूर एक शखस ने हसत बरी नसरों से दोनों को देखा था, महरू को अक्सा किस उसे डिपार्टमेंट लेकर गई थी, इससी आज हुआ अकेली थी, कुछ देर बात करने के बाद, आनम सेमिनार हाल की तरफ पढ़ गई थी, अंदर शाय सेमिनार शुरू हो चुगा था, जैसे उसे दरवासा कोलने की कोशिश की थी, नीलम जो कि उसमान की तीम की मेंबर थी, उसका रास्ता रोक कर खड़ी हो गई थी, तुम अंदर नहीं जा सकती, नीलम ने उससे से कहा था, लेकिन क्यों, आनम हिरान हुई थी, मेरी मर्जी, ये जो तुम ने खेल खेला है न, सब अच्छे से जानती हूँ, उसमान को इट्रेट करने के लिए तुमने ये सब क किया, तुम तीम का हिस्सा तो बन गई हो, लेकिन मैं तुम्हें उसके करीब नहीं होने दूगी, नीलम पनकार रही थी, हानम का दमाग उसके बास सुनकर भग से उड़ा था, उससे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या कह रही थी, अपकर दमाग तो ठीक है मिस्सीलम, हानम को गुस्सा आया था, मेरा तो ठीक है, लेकिन शायद उस्मान को देखकर तुम्हारी नियत हराप हो गई है, मैं तुम्हें अच्छे से बता दू कि मैं और उस्मान कजन से और बहुत जल्द हमारे निकाह होने वाला है, तो तुम अपनी घनोनी चालों से बास आ जाओ, हानम क कि उस्मान मलीक और उनकी टीम का हिस्सा बनने में कोई दिल्चस भी नहीं है, और आप सीनियर हैं, आएंदा इसी बात करने से पहले सोच लीजेगा, मुझे अच्छा नहीं लगेगा कि मैं आप से कुछ कहूँ, हानम ने कुछ पर सोर दिया था, उसका मतलब इंसल्ट था, वो उसका जवाब सुने बिना वापिस खरोण में आ गई थी, क्राउंट हाली था, कुछ सुजिन सेमिनार के नाम पर ही डिपार्टमेंट से भाग जा दे थे जबकि कुछ को क्लास हो रही थी, और बाकी सेमिनार हॉल में थे, वो लगड़ी से बने बेंच पर बैठ गई थ आंके नम होना शुरूएं थी, वो अच्छा करना चाहती थी, तो पुरा हो जाता था, वो जो सोचती भी नहीं थी, लोग वो इलसाम लगा दे थे थे उस पर, वो अपने बैठ पर उंगली से कुछ लिख रही थी, आंसों को सब्ट करने की कोशिश चारी थी, करदत चुकी उसे लग रहा था, कि अगर उससे आंकों उपर गी, तो लोग उसके आंसों देख लेंगे, वो जितनी सक्तिल नसरा आती थी, उतनी हसास भी थी, चोटी-चोटी बातों पर आंखे पर आती थी, जाने जिन्देगी की किस तचरपे ने उसे तल्ग बना दिया था, वो पहले जो लगा था, वो अपने काटडार ले जैसे बस दूसरों को खायल करती है, अवास पर जैसे आनम को खरंड लगा था, उससे मोड़कर अपने दाएं दरफ देखा था, आरशे बेंच के ओपर चड़कर पैठने वाले हिस्से पर पहुंच जमाए, देख लगाने वाले हिस् आनम जानती थी, वो उसे चलाए बिना बास सही आने वाला था, तुम तो सेमिनार में थे न, हाँ था तो, एक बेवकोफ लड़की से भैस करनी थी लेकिन वो धर कर भाग गई, वहाँ आई ही नहीं, तो मैं भी बाहर आ गया, वो शाराट से कह रहा था, आनम ने घूर कर उ से दिखा था, एक बात तो बताओ, उसके लहचे का अंदाज एक्दम बदला था, आनम ने सवाले नसूर से दिखा था, रे आंके रोने के पाइस खुलाबी हो चुकी थी, बलके नम थी, क्या मुसीबत है यार, वो परबढ़ा कर कहता चेहरे कर रुख मोड़ गया था, उस क्यों लगता है, वो इनसान हमें पहले भी कहीं मिल चुका है, वो हमें अपने जैसा क्यों लगता है, आरचे की बात सुनका हानम भी किसी हसी हसी थी, उसे आरचे से इस सवाल के तवक्का नहीं थी, वो हैरान भी हो रही थी, वो कितने नॉर्मल लहचे में बात कर रहा था, ना कोई हुसान अतन्स ऐसा मैसूस हो रहा था जैसे वो बागे किसी उल्चन का शिकार हो धंदी हवा तो उनों के चेहरों को छुका पलट रही थी मौसम काफी हुश्कवार था तुम हुदा पर यकीन नहीं रखते तो अल में अर्वा को क्या मानोगे ये सब रूहों के खेल है मिस्टर आर्जे ये तुम्हारे बस की बात नहीं क्या मतलब आर्जे ने उल्चन अमेज लाजे में पूछा था मतलब ये कि इस जहां के इलावा और भी जहां है और एक रूहों का जहां है तुम्हारे पास स्कैनिंग आइस है न लेकिन तुम फिर भी वो सब नहीं देख पाते जो मुझे नसर आता है हानम ने आस्मान की तरफ देखते होगी कहा था ये उसका पसंदीदा मौसू था बादलों से रख्या आस्मान ने उसे पुरसुकून किया था चाने वो वहां किसे देख रही थी बहुत कुछ नसर आकर भी बहुत कुछ छुपा होता है उसे देखने के लिए बसीरत की शुरुत होती है जो शायद तुम्हारे पास नहीं है लेकिन मुझे उमीद है कि एक वक्त आएगा जब तुमें सब नसर आना शुरू हो जाएगा एक वक्त आएगा जब तुम किसी चीज़ का इंकार नहीं करपाओगे लेकिन ना जाने वो वक्त कब आएगा ये रूहों का जहां कौन सा है आरजी ने उसकी बात को नसर अंदास करते हुए अपना सवाल दरवाया क्या रूह पर यकीन है तुमें हानम के सवाल पर वो जोंका था वो वागए रूह जैसी किसी चीज़ पर भी यकीन नहीं रखता था जब रूह पर यकीन नहीं तो उसके जहां के बारे में जानकर क्या करोगे वैसे भी वो दूसरा जहां है वो तुम्हारे बस की बात नहीं तुम्हारे बस की बात नहीं हानम का लहजा जस्वाती हो गया था उसने एक बार फिर आस्वान के दरफ देखा था बारिश की पहली पूर्ण ने उसके चेहरे को चुछ हुआ था हानम आंके बंद कर गई थी बातलों के गरशनी की सोरदार आवास के साथ विचली चमकी थी विचली की चमक में उसके चेहरे पर कुछ चमका था वो एक दिलफरेब मनसर था आरचे ने हुद को इस वक्त बहुत बेबस में सूस किया था उसके अलफास को मोने लगे थे बारिश की बूंदों ने शिद्दत पकड़ ली थी याखला हर दरफ कहरे से आप आतलों की वज़ा से अंधेरा सबह लिया था हानव अपने पैक को सभालते हुए बेंच से उठी थी और गेट की तरफ कटम बढ़ा दिये थे इससे पहले बारिश डेस होती वो होसल पहुचना चाहती थी आरजे की नजर पेंच पर रखके उसकी मूबाल पर बढ़ी थी उसने बेहत्यार ही हाथ बढ़ा कर हानव का मूबाल उठाया था दूंट टश वाइम फून यू मगल्स बॉल पेपर पर लिखा था और नीचे एक साम मूँ कोले दस्ते को त्यार था आरजे का वेहासा कहका बुलंद वा था उसने चेहरा उठाकर आस्वाइन की दरफ देखा था उसका चेहरा बारिश से भीग था वो बेताशा हस रहा था उसे एकीन नहीं आ रहा था कि वाके वो इस लड़की का मूबाइल था अपना मूबाइल मुझे गिफ्ट करने का इरादा है क्या मिस्ट रादू करनी वो उन्ची आवास मुझे लाया था आनम करंट खाकर बल दी थी फिर तेज से इस कदमों से उसकी चानी बड़ी थी आरचे दिल्चस नसूसों से दीख रहा था अनम ने उसके हाथ से मूबाइल पकड़ा नहीं चीना था और फिर एक घूरी से नमाज से वापिस आ चुकी थी वो बारिश में बैटा वीख रहा था फिर हाथ बढ़ा कर उससे अपनी जैकेट से अपना मूबाइल निकाला था जिसके वाल पेपर पर डॉंट टच मैं मूबाइल्स यू ब्रोमाइड्स लिखा चमक रहा था ब्रोमाइड्स आम लोग थे जबके HP सीरिस के मताबिक मगल्स ऐसे लोग थे जो आम होते हैं जिने जादू नहीं आता था दोनों के मूबाइल का वॉल पेपर एक ही पेगाम देता था कि आम लोगों हमारे फून को मत चूहो वो कितनी ही देर बारिश में बैटा भीगता और हसा रहा था उसे एक ही नहीं आ रहा था कि दुनिया में कोई था जो उसके जैसे सोच रहा था और कौन कह सकता था कि वो दो लोग एक जैसे नहीं थे कौन कह सकता था कि वो दोनों सलफाइट नहीं थे और कौन कह सकता था कि वो दोनों जदूगर नहीं थे कौन कह सकता था हानम दो दिन डिपार्टमेंट नहीं गई थी उससे बारिश में भेगनी की वज़ा से ठंड लग गई थी डिपार्ट्रेंट में स्पोर्ट्स काला के त्यारियां चल रही थी आज उनके डिपार्ट्मेंट में मुशायरा था मशूर शायरू को दावत दी गई थी जाम को पांच बज़े वो दायार होका डिपार्ट्मेंट पहुंच गई थी हर जगर फ्रंग बिखरे पड़े थे उस बूम में बसी लड़कियां देखने के लाइक थी डिपार्ट्मेंट के बाहर जन्नत रोट पर रोनक लगी हुई थी शायरों ने हमें बोर करना है आर्जे तुम ही कुछ सुना दो सूरेंट्स उसके पीछे लगे हुए थे उसकी नज़े हानम को टूंड रही थी हानम किस तरह की लड़की है उस लड़कों में क्या च्छा लगता है वो चाहती है कि कोई लड़का बारिश में उसके लिए कुनगुनाए आर्जे कुछ दिन पहले उस्मान मलिक और महरों के बाते सुन चुका था यकीनन अब वो उसकी ये शाम हराव करने वाला था अजानक उसकी नजर कैफी के पास रक्तों के पीच्छे खड़ी हानम पर पड़ी थी वो हबासस से मस्कुराया था गिटार तामने के बाद अब वो कुनगुनाना शुरू हो गया था सुरेंट सामोश हो चुगे थे महरों के साथ बाते करती हानम गिटार की आवास पर जोगी थी कुर्सियों तरक्तों और पोदों पर भी रोश्टी के सजावट की गई थी ये पूरा हफता बार शुका था और इस वक्त भी तंडी हावाएं अठियों में खुशी जा रही थी आर्वन ने पलटकर आर्चे की तरफ देखा था क्या जाने तू मेरे इरादे ले जाओंगा सांसे चुरा के वो कि डार थामें कुन-गुना था उसी की तरफ भढ़ा था आनम हैरत से कुंग मुझ खोले उससे देख रही थी आर्चे की आँकों में अजीर सी अलोगी चमक थी वो चमक आज से पहले किसी ने भी नहीं देखी थी उसी आँके कुछ और ही बेगाम दे रही थी जिसे वहां मुझूद कोई शक्स ही परपाया था दिल कह रहा है गुनागार बंचा बढ़ा चैन है इन को नहीं से आगे वो अब उसके केट खुम रहा था मैं गुमशुदा सी रात हूँ मैं हुशनुमा सुभा तुम हो वो अब मुस्कुरा था दुस्री लड़कों की जानी पढ़िया था मैं जो चीर रहा हूँ वजा तुम हो वजा तुम हो और कुंगरनाता अपना काम हतम करके रिपार्टमेंट की तरफ बढ़ गया था सुडेंट्स उसके पीछे गए थे आनम ने खुरकर महरू को देखा था कसम ले लो मैंने उसे तुम्हारी खुआश के बारे में नहीं बताया महरू ने सफाई दी थी आनम का मोड बिग्रा था उससे कितने दिल से खुआश की थी और वो आरजे पानी फेर गया था उसके अर्मानों पर मैं तुम्हारी दोस की लव स्टोरी का हीरो नहीं हूँ बलकि विलन हूँ विलन और मुझे विलन बनकर उसके जिन्दी खराब करने का शोक हो रहा है महरू के मुबाल पर मैसेज आया था वो कहका लगा कर हसा था मैसेज पढ़ने पर आनम का बारा हाई हुआ था अल्ला करे उसका गिटार तूट जाए उसकी उसकी आनम ने मुँ और मुठियम भींच कर खुद को और बद्वा देने से रोका था उसके हालत देखकर मैं खुका क्यका बुलंद हुआ था वो कितने ही देर हसी रही थी आनम उसे से मुँ फुला कर वहीं जन्नत रोट पर बैट के थी रोश्णियों से चक्मक करते चरनल रोट पर सुटेंट्स ने उसे तयार श्यार नीचे बैठा देखा तो मजाक उड़ाते अंदर चले गए बस करो हानी अब चलो ना अंदर मुशारा शुरू हो चुका होगा मैरू ने हानम से कहा मुझे होस्टल जाना है वो मनुस आर्चे अंदर मुझूद है उसके होतोवे में हुश नहीं रह सकती आनम ने धाई दी थी मैरू ने मुश्किल से अपनी हजी को सब्द किया था वो जा चुका है हानी मैरू ने मुश्कुराते होगे बताया था क्या वाग गई? आनम हुचोंगी हाँ सच्ची मैरू ने से एकीन दिलाया था ओके फिर चलते हैं वो जट से काड़ी हो गई थी तरके मैरू उसके यूँ मूट बदलने पर हैरान रह गई थी वैसे इतना तो बुरा नहीं है वो मैरू ने अफ की से कहा था मैंने कब कहा वो बुरा है बल्के वो नहायद बुरा है आनम पी सिती थी मैरू अफसो से सच अटकते डिपार्टमेंट बिदागिल हुई थी मुल्क की मशूर शायरों को बुलाया गया था मुशायरा बहुत अच्छा चल रहा था आनम के गोर करने पर भी आर्चे उसे कहीं नज़र नहीं आया था वो वागई उचा चुका था आनम ने उसके गयर मुझूती पर शुकर अदा किया था रात का ना जाने कौन सा भैर था जब अजीब से हैसास साथ के साथ आनम की आंग खुली थी कोई उस पर जुका उससे उठा रहा था हानी उठो हानी वो महरू रो रही थी क्या हुआ महरू आनम एक चट के सुट पहरी थी हानी वो मामा महरू सस्किया ले रही थी वो रोते हुए आनम की कले लग गए थी क्या हुआ अंटी को तुम रो क्यों रही हो आनम का दिल काप उटा था उसे कुछ गलत होने कैसा सुआ था वो मामा को हार्ट हारटेक हुआ है मेरोंने मुश्किल से रोते हुए बताया था या अल्ला है आनम का दिल धेल गया था अच्छा तुम चुप करो रो मत ये बताओ कि चार वजे का वक्त था आनम कमरे से भाई निकली थी वो सिधा कौंटर पर गई थी जहां रात का गार्ट यूडी देता था उससे कौंटर पर मुझूद कार्ट को सबत आया था जिससे वार्टन को कॉल की थी महरों के घर फोन करने पर उन्हें हबर की तस्तिक मिल चुकी थ कुछ देर बाट महरों अपने भाई के साथ जा जोगे थी पके वार्टन ने हानम को इस वक्त महरों के साथ जाने की चासet नहीं दी थी आनम को उसससा थो आया था लेकिन वो हौसल की गवानीन को नहीं तोर सकती थी जॉर्डन तुम आजकल कहा होते हो? मैं कुछ जिनों से देख रहा हूँ कि तुम्हारा साधा थर वक्त बाहर कुछरता है. क्यों? इंथनी जॉर्डन से पूछा आथा. क्यों मैं बाहर नहीं जा सकता? जॉर्डन ने उसे सूल्टा सवाल पूछा था. जा सकते हो लेकिन? क्या लेकिन? जॉर्डन ने उसकी बात काटी थी. कुछ खलत हरकत मत करना. इंथनी ने दुर्खास की थी. वो जॉर्डन की घुस्से और इसी शिक्सियत से अच्छी तरह वाकिव था. मार्था की मौत के बाद वो और जाधा हामोश रहनी लगा था. पहले तो जाधा वक्त घर और जिब में गुजारता था या प्रेक्टिस करते हुए. लेकिन आजकर वो थोड़ा अजीब सा रवाया अपनाय हुए था. चल्दी चल्दी में नाश्टा करता था. जैसे कहीं पहुँचना हूँ, बार बार वक्त दिखता रहता था. डोंट वरी, जो करूँगा सब ठीक ही करूँगा. जोड़न ने सर्च से लहजे में कहा था, जबके इंधनी सहीला कर रहे गया था. एरिस में सलाना बहुत बड़ा फेशन शोग हो रहा था, जिसका एला को काफी एर पहने, वो शक्स, वो उसे कई दिनों से नोट कर रही थी. क्या हुआ माही, चलो चलती. एला ने काड़ी में बैटते हुए कहा, आँ, हाँ, चलो. माही के चेहरे पर उल्चन माज्या थी, वो काड़ी में बैट गई थी, लेकिन उसकी नजर पैक मेरा से काड़ी के पीछे आती पाइक पर थी, उसके हावास वाकता होने लगे थे, एला, मुझे लगता है कोई हमारा पीछा कर रहा है, माही ने डरते हुए बताया था, वोट रेली, एला ने पुर्चोर से लहजे में पूछा था, हाँ, मुझे कुछ दिनों से मेसू सो रहा है, कोई हम पर नजर र गही हूँ, वो देखू गाड़ी की पीछे, माही ने इशारा करते हुए दुबारा मेरा मेरा में देखा था, लेकिन अब वो बाइक आई थी, उसका दमाग चक्रा गया था, कहाँ, एला ने पूछा था, लेकिन माही के पास कोई जवाब नहीं था, तुम्हें रेस की जु को लेकर, तुम जहनी तोर पर डिस्चाफ हो जुगी हूँ, एला ने सिंजीती से कहा था, जबके माही हामोश हो गई थी, वो अब उससे क्या बताती, क्या समझा थी, उससे वागई बहुत दपा उस हेलमेट पहने शक्स को अपने हास पास दिखा था, लेकिन वो ये भी ज घर से आजिया पेगम को लेकर, वो महरू की मां की हैर्य तर्याफ्त करने गई थी, अच्छा किया तुम आ गई हो, महरू उससे देखकर बहुत होश हुई थी, अलबता वो काफी कम्सोर नसरा रही थी, उसकी मां की दपेद काफी हद तक संबल गई थी, लेकिन वो अभी भ विमार थी, काफी देर बैटने के पाद वो अफ वापिस चाने के लिए तयार थी, अच्छा सुनो, कल मंदे है, तुम यूनिवस्टी जाओगी, महरू ने पूछा था, हाँ सुभा होस्टल चली जाओगी, आनम ने जवाब दिया था, कल तुम डिपार्टमेंट नहीं जा बताना क्यों नहीं, आनम को हैरान की हुई थी, सब मैं तुम्हें बाद में बताऊंगी, अभी बस इतना याद रखो कि चार बज़े से पहले नैप आफिस के सामने, मैं वहीं आ जाओंगी, महरू ने चार बज़े पर सोच दिया था, ये तुम दोनों सरगोशियों में क्य बादे कर रही हूँ, थोड़ा उंचा बोलो, हमें भी बता चले, महरू की भावी ने शरार्दन दोनों को चिड़ा था, नहीं नहीं भावी, कुछ नहीं, ऐसे ही, महरू ने जवाब दिया था, कुछ देर, मसीद बेटनी के बाद वो वापिस अपनी घर आ चुकी थी, महर उसे पूछने के लिए दो तीन बार उसका नंबर मिलाया था, जो ओफ जा रहा था, क्या मुसीबत है यार, वो चुंचला गई थी, अगले दिन भी वो उसका नंबर मिलाती रही थी, एक तो वो चुटियां कर रही थी, जो कि गलत था, ओपर से फोन भी ओफ जा रहा था, आनम अपने बाग पर डिपार्टमेंट चली गई थी, तीन बजे का वक्त था, वो क्लास लेकर फ्री हुई थी, जब उसे महरू की कॉल आई थी, तुम पहुंच रही हो ना नेप आफिस, महरू पूछ रही थी, आनम का उसकी बात सुनकर तमाग खुमा था, तुम्हार तम थाम कर रहे गई, उसे समझ नहीं आ रहा था कि हो क्या करे, किसी को भी बिना बताए यूँ क्लास छोड़कर उसकी ब्रदाई जगा पर पहुंचना आनम के लिए बहुत अजीब था, कहीं महरू किसी मुसीवत में तो नहीं, अचानक उसके सेन में हैयाल आया था, वो बिला मिन्ट वो रोटपा कड़ी रही थी, लोग उसे अजीबों गरीब नसूसे खूर रहे थे, उसे अपनी बड़ी सी चादर को अच्छे से हुद पर लपेट रखा था, और आदा मूँ चुपाया हुआ था, आनम ने कामते हाद उसे फोन निकाला था, इससे पहले कि वो चार हो गए थे, लेकिन मेरू कहीं नहीं थी, मौसम आपर अलूद हो रहा था, और उसका दिल धक धक कर रहा था, उसे समझ नहीं आ रहा था, वो क्या करें, बार बार कोशिश करने पर भी, उसका मोबाइल आन नहीं हुआ था, इस जगा पर वो आटो में आ गई थी, लेकि जैसे ही पांच बजे थे, आनम की आँके नम होना शुरू ही थी, अंधेरा पहल चुका था, महरू नहीं आई थी, वो उससे कॉल भी नहीं कर सकती थी, इस वक्त सिचुएशन ऐसी थी, कि आनम का दिमाग काम नहीं कर रहा था, उससे दिल से दुआ की, कि अल्ला उसकी ला हो गई थी, पहली बार उसे आरजे को देखकर अच्छा लगा था, वो इस वक्त उसके लिए एक मसिया बन कर आया था, वो, वो मैं, आनम की अलवास साथ नहीं दे रहे थे, गाड़ी में बैठो, उसका अंदास हाक्मिया था, बिना कोई, कुछ सोचे समझे, आनम दुस सल जाना है, आनम ने खुद पर काबू बाते होगी कहा था, अलबत्ता उसके आवास रोन गई थी, ओके, आरजे ने काड़ी का रूफ केमपस की दरफ मुर दिया था, तुमने बताया नहीं, यहां क्या कर रही थी, चन्दमिन की हमोशी के बाद आरजे ने दुपारा फुद पर जो बेवकूफों की तरह महां चली आई थी, आनम ने आरजे की बात का कोई जवाब नहीं दिया था, आरजे को उसकी हमोशी चड़ा रही थी, उससे गाड़े में म्यूसिक लगा दिया था, प्लीज इससे बंद करतो, आनम ने आरजे सिलते जा की थी, उसका सर दर्ट से भट रहा था, और गाड़ी तेज चलाओ, मुझे जल्दी हौसिल पहुंचना है, उससे परेशानी हो रही थी, कि अगर हो मुकररा वक तक हौसिल ना पहुंची, और लेट हो गई, तो वाड़े उससे नहीं बखशे ही, उसके बात का आरजे पर उल्टा असर उससे काड़ी के रफतार कम जबके म्यूसिक का वॉल्यम तेज कर दिया था, आनम ने आंखे मेच कर खुद को कुछ गलत कहने से रोका था, इस वक्त वो उसके रह मुकरम पर थी, मुझे यहां महरू ने बुलाया था, कुछ काम था हमें, लेकिन वो लेट हो गई, नहीं आ गई थी, वैसे हो तुम पांच फिट चार इंच की, लेकिन नखरा क्यों है इतना तुम में, आरचे की बात पर हानम ने हैरत से रुख मोड कर उसे देखा था, वो अब उससे खुर रही थी, हाना, इतनी है हाइट है तुम्हारी, एक इंच उपर नीचे हो सकता है, वो जिससे आरचे को गुसा आता, और वो उसे छोड़कर चला जाता, मेरी मज़बूरी का फाइदा उठाने की कोशिश मत करो, आनम का लहचा काटदार था, आरचे का कहका बुलंद हुआ, क्या बात है, वैसे न मुझे तुम में कोई दिलचस्पी नहीं है, अगर होती भी, त उसे चड़ाने में कोई कमी नहीं छोड़ा था, तुम्हारा नाम किससे रखा था, अब हानम किसे हद तक नॉर्मल हो जुई थी, मैने हुद, वो फिर आजसा था, रोहान की बात कर रही हूँ, वो माम ने रखा था, आरचे ने बताया, क्या तुम्हें पता है, रोहान का मत अब हासत में लिप्टी रू किसी और की नज़र नहीं आए, अरचे के खेकर को प्रेक लगी थी, अचानक उसके चेहरे पर सकती छा गए थी, और मुझे इस चीज़ से कोई फरक नहीं पड़ता, कि मैं कैसा हूँ और कैसा नहीं, और तुम्हें भी मुझ पर इतनी कहरी जरुत नहीं है, वो सखसे लहजे में बोला था, आनम हामोश हो गई थी, कौन सो होस्टल है तुम्हारा, वो लोग गेट नमबर चार से होस्टल एरिया में दाखिल हो गए थे, पहले वोईस होस्टल था, होस्टल एरिया में रोनक लगी थी, अर दरफ लड़की खूंते न वो एक एक लफ्स चबा कर बोला था, क्यारा, हानम ने जवाब दिया था, कुछ मिन बाद होस्ट के होस्टल के सामने खड़े थे, हानम बिना कुछ कहें काड़ी से भाई निकली थी, और फटा फट होस्टल की गेट के तरफ बढ़ गई थी, जैसे ही वो गेट खुलकर अं बाद शुकराने के नफल अदा किये थे, अल्ला ने उसकी हिफासद की थी, उसे महरू पर शदीद उसा था, और उसी गुस्से की वज़ा से उसे तुबारा महरू को कॉल नहीं की थी, अगले दिन महरू होस्टल आई थी, उसके सर पर पट्टी बंदी हुई थी, आनम उसे में तुम्हारा नंबर मिलाया था, लेकिन वो बन जा रहा था, आनम के सर तो चाम में तांसरों आद देखर महरू ने सफाई पेश की थी, ठीक है, आनम इतनी भी बत्तर दिल नहीं थी, अब वो उससे ट्राइवर के बारे में पूछ रही थी, जिससे साधा चोट आई थी, वो दोनों डिपार्टमेंट के लॉन में बैदी थी, महरू के वालित का इस्लामाबाद में ट्रांसफर हुआ था, वो लोग कुछ दिनों तक वहां शिफ्ट होने वाले थे, महरू का अभी कनफर्म नहीं था, अनम उससे बाना कर रही थी, कि वो ना जाय, वो अफसुर था थी, जब महरू उसे यकीन नहीं दिला सकी, तो उसे मुबाल निकालकर यूट्योब वीडियो सेखने शुरू कर दी थी, जितना वक्त तुम इन वीडियो सेखने में लगाती हूँ, अगर उतना पढ़ो ना, तो तुम टॉप कर जाओ, आरजे नहीं, इस वार भी आरजे न महरू, अगर वो जहीन होता, तो शेतान ना होता, आनंग की बात ने महर को कुंग कर दिया था, वो बहुत गहरी बात कह गई थी, और उन से कुछ वास्ते पर पीछे खड़े, आरजे की कदम जो महरू से कुछ पूछने आया था, पत्तर क्यों हुए थे, उसे दान भीज कर हुद पर कावो पाया था, और फिर वापिस पलट गया था